Hi friends, welcome to namikakitchen। आज इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ instant chilli pickle की recipe शेयर करने जा रही हूँ और इसको मैंने सिर्फ 100 ग्राम मिर्ची से बनाया है। तो बहुत कम मिर्ची से भी बना सकते हैं और ज़्यादा क्वांटिटी में भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैं मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप हमेशा अचार फ्रेश ही खाइए, कम कम ही बनाइए। और ये 10 मिनट में बनकर रेडी हो गया था। तो बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो चलिए देखते हैं इसको बनाने के लिए मैंने कौन-कौन से सामग्री यूज़ किया है। तो ये बड़ी-बड़ी लंबी-लंबी मिर्चियों को बाज़ार में देखकर मैं भी रुक नहीं पाई और मैं लेकर आ गई। और ये मैं ज़्यादा नहीं ख़रीदा, सिर्फ 100 ग्राम खरीब ख़रीदा है कि मैं इससे अचार बना सकूँ। तो अच्छे से मैंने इसको धोकर सुखा लिया था, सारा दिन तक अच्छे से सुखा लिया था। और अगर फिर भी पानी है तो आप फ़ैन में सुखा सकते हैं या किसी किचन टॉवल से पोंछ सकते हैं। और दिन के समय बना रहे हैं तो धूप में आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए कि इसमें बिल्कुल भी नमी ना रह जाए। चाकू को भी अच्छे से किचन टॉवल से पोंछ लीजिएगा और इनके छोटे-छोटे पीसेस कर लीजिएगा, क्योंकि मिर्च का अचार है ना, ज़्यादा कोई खाता नहीं है, थोड़ा-थोड़ा ही खाता है, थोड़े में ही काम चल जाता है। तो मसाले में मैंने ले लिया है 2 बड़े चम्मच सौंफ, ये है सौंफ, और ये है आधा चम्मच मैंने ले लिया मेथी। ज़्यादा ले लेंगे ना तो कड़वा हो जाएगा, तो उनको मैंने अलग से रख दिया। और दूसरी तरफ यहाँ पर मैंने ले लिया पीला सरसों। तो इसका ना आपको पाउडर भी मिलता है, लेकिन मैं घर पे ही खुद पीस रही हूँ। 2 टेबलस्पून करीब मैंने पीला सरसों पीस लिया, ज़्यादा नहीं पीसना था, लेकिन थोड़ा ज़्यादा ही मिक्सी चल गया, तो आपको थोड़ा दरदरा ही पीसना है। तो यहाँ पर फ्राई पैन में मैं सौंफ को और मेथी को अच्छे से 4-5 मिनट तक थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लूँगी और इसको एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। और उसी फ्राई पैन में मैं जो मैंने राई जो पीसा था, पीला सरसों और 1 चम्मच करीब मैंने यहाँ पर कलौंजी डाल दिया। इन दोनों को भी थोड़ा सेक लूँगी, सेक कर इनको भी निकाल दूँगी। मतलब इनको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, कोई नमी नहीं रहना चाहिए इनके अंदर, इसीलिए मैंने इनको थोड़ा सा हल्का ड्राई रोस्ट कर लिया है। 100 ग्राम मिर्ची के लिए आप 50 ग्राम तेल या उससे भी कम गर्म होने के लिए छोड़ दीजिए। ये सरसों तेल है और तेल का क्वांटिटी कम होगा तो बाद में हम डाल सकते हैं। तो ये हो गया सूखे मसाले जिनको मैंने ड्राई रोस्ट करके रखा था, इसको मैंने दरदरा पीस लिया है। ये देखिए, बहुत ज़्यादा आपको फाइन पाउडर नहीं बनाना है। और चलिए अब मिर्ची का अचार तैयार करते हैं। तो सबसे पहले मिर्ची डाल दीजिए एक बाउल में, और आप चाहें तो ना बीज को थोड़ा डिस्कार्ड कर सकते हैं, फेंक सकते हैं बीज, तो उससे क्या होगा कि आपका तीखापन कम हो जाएगा मिर्ची के अचार में। और डाल दिया सब मसाले जो हमने पाउडर बना कर रखे थे एक एक करके, और ये नमक डाल दिया सफ़ेद 1 चम्मच, और ये डाल दिया काला नमक मैंने 1 चम्मच। काला नमक पसंद नहीं है तो सफ़ेद नमक ही 2 चम्मच डाल दीजिएगा। और ये 1 चम्मच डाल दिया मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इससे अचार में बड़ा अच्छा कलर आएगा। सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया और मिक्स करने के बाद इसमें हल्दी डालना मत भूलिएगा, तो हल्दी भी 1 चम्मच डाल दीजिए और इनको मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पर मेरा तेल भी ठंडा हो गया था ऑलमोस्ट, तो इसमें मैंने डाल दिया हींग, आधा चम्मच करीब हींग डाल दिया। और ये गरम गरम, गरम तो नहीं है ये तेल, एकदम मतलब ल्यूक वार्म है, इसको हम अचार के ऊपर डाल देंगे। और पहले भी मैंने बोला कि अचार का तेल कम होगा तो आप बाद में भी इसमें डाल सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और खटाई के लिए ना आप विनेगर या नींबू का रस दे सकते हैं।
दोनों से ही अचार ख़राब नहीं होगा। मैंने इसमें डाल दिया है विनेगर। विनेगर मैंने डाल दिया चार से पाँच टेबल स्पून करीब। तो विनेगर थोड़ा ज़्यादा या कम हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा ज़्यादा होने से भी इसका जो तीखापन कम हो जाएगा, खटास एक अच्छा आता है और अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप साल भर तक के लिए इसको रख सकते हैं। हालांकि ये साल भर चलेगा ही नहीं, ये इतना टेस्टी होता है, महीने भर में ये ख़त्म हो जाएगा। तो ये देखिए थोड़ी देर बाद आप चेक कीजिएगा, पूरा जो मसाला है ना वो ये तेल और ये विनेगर को एब्जॉर्व कर लेगा पूरा, देख लीजिए आप। तो उसको हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और एक दिन के बाद आप इसको धूप भी लगा सकते हैं और बिना धूप में भी ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। ये देखिए पूरा एब्जॉर्ब कर लिया था मसाले ने तेल और विनेगर, और इसका कलर देखिए धीरे धीरे से कलर और भी ज़्यादा निखर के आएगा। तो इस टेस्टी अचार की recipe आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो subscribe भी ज़रूर कीजिएगा। तो एक साफ़ सूखे बॉटल में आप इस अचार को स्टोर करके साल भर तक के लिए रख दीजिए, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। हालांकि ये साल भर जाएगा ही नहीं, ये इतना टेस्टी होता है। तो आप भी इसको बनाइएगा और अपना जो फीडबैक है मेरे कमेंट बॉक्स में आकर मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो अचार ना एक और एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, ये ख़राब नहीं होने के लिए आप ऊपर से थोड़ा सा इसके ऊपर तेल डाल दीजिए। कच्चा भी डाल सकते हैं, मैंने कच्चा ही डाल दिया है और कच्चा का स्मेल अच्छा नहीं लगता है तो आप थोड़ा गर्म करके ठंडा होने के बाद इसके ऊपर डाल दीजिएगा, तो ये कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो बस हमारा अचार बनकर बिल्कुल तैयार था। इसको आप रोटी के साथ, पूड़ी के साथ या दाल चावल के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।